नमस्कार मैं काजले अदब स्वागत करती हूँ आपका हमारे न्यूस चनल इंदुस्तान इस्टेट पूर में आई बढ़ते हैं आपके तुस्था सब्सक्राइब बिलारी वाई आई एस संस्था द्वारा स्टेशन रोड पर कृष्ण धाम कॉलोनी में पेल लगाओ पार्यवरण बचाओ जल प्रबंधन कर प्रित्वी बचाओ कारिक्रम के अंतगरत व्रक्षा रोपन किया गया वाई आई एस संस्था के प्रबंधक सूरजपाल सिंग एड़ोकेट ने कहा कि पार्यवरण वाप्रित्वी को बचाने के लिए अधिक से अधिक पेल लगाने तथा जल का ठीक प्रबंधन करना जरूरी है क्योंकि प्रित्वी का तापमान तेजी से बढ़ रहा है जिससे ग्लोबल वाउमिंग के कारण प्रकृती में बहुत सारे दुस्प्रभाव देखने को मिल रहे हैं YIS संसिथा के निर्देशक पवन कोहुली ने सभी चात्र चात्राओं के साथ व्रक्षा रोपन किया जिसमें उन्होंने चात्रों को बताया कि पिछले महा से इंस्टिट्यूट द्वारा व्रक्षा रोपन कारिक्रम चल रहा है तथा जलसंग रक्षण की मुहीम के अंतरग प्रित्वी कातापमान बढ़ता जा रहा है जिसके कारण बार सूखा आदी घटनाय देखने को मिल रही है इसलिए पारेवरण को बचाने के लिए पेड़ लगाना वार जल प्रबंधन बहुत जरूरी है आज हम लोगोंने परवड़ की सुरुक्षा के लिए करीब हमारा एक महीने से प्रोग्राम कारेकरम चल रहा है जिसके अंतरगत हम लोग जितने भी हमारे संसा से जुड़े हुए चात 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 रहे हैं सब लोग ब्रक्षर ओपड कर रहे हैं और एक-एक स्टुडेंट को हमने ददस पेड देने लगाने का कारेकरम किया है और हमारे जितने भी संसा से जुड़े चात चात रहे हैं दस दस पेड लगा रहे हैं आज भी हमने इसी कारेकरम के अंतरगत अपने यहां क्रिश्ट धाम कालोनी में पूरी कालोनी में ब्रक्षर ओपड किया है और हमारे क पिछले साल भी हमने बहुत सारे कारेकरम किये थे इस बार भी जल सरंग्षड के ऊपर हम कारेकरम कर रहे हैं और अधिक से अधिक ब्रक्षा रोपड कर रहे हैं जिससे की चुकि ग्लोबल बॉर्मिंग की बज़े से हमारी जो प्रत्वी है उसका टैंपरेचर दिन बढ़ता जा रहा है आज हमने संस्ता के अनुसार संस्ता के अंत्रगत हम कारेकरम चला रहे हैं जिसके अंत्रगत हमने ब्रक्षा रोपड किये हैं पिछले एक महिने से हमारे हम हमारी संस्ता से जुड़े चाचात्र है सारे लोग सारे बच्चे पेड़ पौधे लगा रहे हैं और ग लगाए हैं हमारा मेन उद्देश यह है कि अधिक से अधिक पेड़ लगें जिससे कि जो गलोबल बार्मिंग की बज़े से प्रतवी का टैंप्रेचर बढ़ रहा है वो कम हो और पानी का जो जल जो हमारा जल का जो लेवल हो नीचे जा रहा है वो उपर आए तो यह सारी करद है